दोस्तों, बजाज ऑटो लिमिटेड के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की मीटिंग आज 27 अप्रैल 2022 को हुई है और इस मीटिंग में Q4 के रिजल्ट को पब्लिश कर दिया गया है और इसके साथ साथ फाइनल Dividend को भी डिक्लेयर कर दिया गया है। बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स ने एक सौ चालीस रुपये प्रति इक्विटी शेयर का Dividend रिकमेंड किया है। हाँ दोस्तों, एक सौ चालीस रुपये प्रति इक्विटी शेयर का Dividend. अगर हम लोग इसकी फेस वैल्यू जो दस रुपये प्रति इक्विटी शेयर है इससे इसको कंपेयर करें तो ये Dividend चौदह सौ परसेंट होता है। अगर हम लोग इस Dividend को आज के करंट मार्केट प्राइस जो तीन हज़ार पाँच सौ पाँच रुपये पैंसठ पैसे है इससे कंपेयर करें तो ये Dividend लगभग चार परसेंट है। कंपनी ने इस Dividend की रिकॉर्ड डेट एक जुलाई 2022 फिक्स की है, तो ये शेयर 30 जून 2022 को एक्स Dividend हो जाएगा। तो अगर आपको एक सौ चालीस रुपये का Dividend चाहिए तो आपको इस शेयर को उनतीस जून 2022 तक बाई कर लेना है और अगर आप इस कंपनी के एग्जिस्टिंग शेयर होल्डर हैं तो आपको इस शेयर को उनतीस जून 2022 तक होल्ड कर रखना है। कंपनी ने यह भी बताया है कि अगर इस Dividend की अप्रूवल आने वाले एजीएम में जो 26 जुलाई 2022 को होने वाली है उसमें मिल जाती है तो इस Dividend को कंपनी 30 जुलाई 2022 तक शेयर होल्डर के अकाउंट में क्रेडिट भी कर देगी। अब मैं आपको जल्दी जल्दी में ही क्वार्टर फोर के रिजल्ट के बारे में थोड़ा सा बता दूं। ये इस कंपनी का कंसोलिडेटेड फाइनेंशियल रिजल्ट है, सारे फिगर करोड़ में बताए गए हैं। क्वार्टर फोर में इस कंपनी का टोटल रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन सात हज़ार नौ सौ चौहत्तर करोड़ चौरासी लाख है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये नौ हज़ार इक्कीस करोड़ पैंसठ लाख था और प्रीवियस ईयर के क्वार्टर फोर में ये आठ हज़ार पाँच सौ छियानवे करोड़ दस लाख था। तो आप देखिए रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशन में ईयर ऑन ईयर और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर गिरावट हुई है। क्वार्टर फोर में इस कंपनी का नेट प्रॉफिट एक हज़ार पाँच सौ छब्बीस करोड़ सोलह लाख है, जो प्रीवियस क्वार्टर में ये एक हज़ार चार सौ उनतीस करोड़ अड़सठ लाख था और प्रीवियस ईयर के क्यू फोर में ये एक हज़ार पाँच सौ इक्यावन करोड़ अट्ठाईस लाख था। तो आप देखिए नेट प्रॉफिट में क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर बढ़त है, लेकिन इस बढ़त का कारण एक एक्सेप्शनल आइटम है जो तीन सौ पंद्रह करोड़ अट्ठाईस लाख का है। तो क्वार्टर फोर के नेट प्रॉफिट में इंक्रीज इसी तीन सौ पंद्रह करोड़ अट्ठाईस लाख के वजह से हुआ है। अदरवाइज क्वार्टर फोर का net profit year on year और क्वार्टर ऑन क्वार्टर दोनों ही बेसिस पर गिरा ही है। तो दोस्तों ये था इस कंपनी के क्वार्टर फोर का रिजल्ट। मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। तो आप इस वीडियो को लाइक करें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें। बहुत बहुत धन्यवाद।